हेलो सुटेंट्स कैसे हैं आप लोग आई होप क्या आप बहुत अच्छे होंगे और आधम पढ़ने वाले हैं बेसे सगेंड सेमेस्टर केमेस्ट्री का एक मौस्ट इंपोडेंट टोपिक क्लासिफिकेशन आप पॉलीमर पढ़ने से पहले पॉलीमर क्या होता है एक बार थो इंदी में कोई नाम होता है इसका हाँ होता बहु घरवाली बहुने यह यह फिक है लुक नाम दो बहुत सांधर है का साम बीन कहाँ बहुत जगाई योज होता है आईसी जगाई यूज करते हैं आप खुद नहीं पता होगे ही और मतलब होता है का इया इसको बलते हैं एक लग यहानें कि छोटे छोटे अणोंसे मिलकर एक बाला बनता है जिससे पॉली को टे यह उसको एक लग बोलते अब एसा एक लग फ्रस दुसरा एक लग प्लस तिसरा एकल लग न चोथा एकला और भाई एक दिवार बनके त्यार ओए इसको आप पोलीमर के दो किया इस दिवार में बहुत सारी ही इते हैं ऑसकी एक जो है वो मेरे पास क्या है मौनो मरे एक लग ह ठीक है समझ माया ठीक है तो पॉलीमर देखो पॉलीमर में लिख दे रहा हूं थोड़ी सी इसकी कता हलकी सी के पॉलीमर पॉलीमर ठीक है दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है दो ग्रीक वर्ड कौन-कौन से हैं दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है से मिलकर बना है अच्छे सर मिल कर बना है हम नहीं माल लिया आपने पड़ा दिया हमने माल लिया कौन कुन सा पोली का मतलब होता है अनेक ओके ओके इसको कहते है हिंदी में मैंनी अच्छा मर मर का मतलब क्या हो गया इकाई इकाई मतलब इकाई वहिया इकाई इसको कहते हैं एक लख एक लख ठीक है इकाई मतलब एक लख ओके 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 तुसका मतलब यह हुआ कि पोली मर्ज होता है वह अनेक छोटे-छोटी इकाई उसे मिलकर बना होता जिन्हें हम एक एक लख कहते हैं यानिक छोटे-छोटे अड से मिलकर छोटे-छोटे अनुओं से मिलकर ठीक है छोटे-छोटे अनुओं से मिलकर या छोटे-छोटे मोलेक्यूल से मिलकर एक लार्ज मोलेक्यूल बनता है एक बड़ा अनुब बनता है अनुब बनता है इस हम क्या वोलता है बड़ा अनुब बनता है जिसे पॉलीमर कहते ह कहते हैं ठीक है इस प्रिक्रिया को हम क्या बोलता है पॉली मेरी जेशन कहते हैं याद कर लो कि बहुत जादा यूज होने वाला यह ठीक है इस प्रिक्रिया को इस प्रिक्रिया को इस प्रिक्रिया को हम क्या बोलते हैं पेटे इस प्रिक्रिया को पॉली मेरी जेशन कहते हैं कहते अच्छ ठीक है अच्छ तो चारफ को हम हिंदी में कहते हैं मोन तो छोटे छोटे अनु जो मिलकर छोटे छोटे अनु नहीं पुल्कुल एजी टॉपीक है मुंन्य बच्चो वाला दो रुपे के इजी से भी तिक है दोगो छोटे छोटे अनुगों को छोटे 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 अणू जो मिलकर एक बड़ा अणू बनाते हैं मोनोमर कहलाते हैं मोनोमर कहलाते हैं जैसे करे मैं पॉली तीन मना हूं दोब्रगार जो होती है पॉली एथलीन होती है एक हाइड एक पोली एक लोड राइस्टी पोली एथिली नोटी यानि लिए एक होता एक और एक होता तुमारे पास एल डीपी एफी और एल डीपी दोनों आपने देख रखिए पॉल थी लेकिन आपको पता नहीं एक कोंसी ह्टीपी एक कौनसी अल्डीप आज सब सब्सक्रेट करने हुआ करने तो लग करने में है एक लि कीच यह कोड़ी तो तो मेरे पास करना सेच टू सिंगल बॉन सेच टू का होलन बन जागा तो यह मेरे पास पॉलिथीन क्या बन गया यह पॉलिथीन जो की आप दुकान पर जाते हैं ना और भाईया आपने कोई भी समान खरीदा तो आपको पॉलिथीन तो पक्का मिलेगा हाथ तो में तो लाओ गी नहीं तो पॉलिथीन होती है ना यानि कि जो यह पनी जो होती जिसमें आप ठैली लातों जो से बोलते हो ठैली उस ठैली को हम बोलते हैं पॉलिथीन ठीक है वह पॉलिथीन होता अब यह बनाया कैसा जाता है ऐसे करके अब इसमें जो यह चीज़ है यह वाली यह धियान देना है यह क्या है मेरे पास यह है मोनोमर यह कितने अड़ों है अड़ों है यह मोनोमर है अब मोनोमर को जब आपने हाई टेंपरिचर हाई प्रेसर पर आपने हीट कर रहोगा तो मेरे पास क्या बना होगा बेटे पॉलिथीन बन गया और यह है मेरे पास पॉलीमर यह क्या है पॉलीमर यह होता हमारा पॉलीमर तो इस मोनोमर से क्या बना है मेरे पास पॉलीमर जब अनेक मोनोमर आपस में जुड़े होंगे तो पॉलीमर बना होगा अनेक मोनोमर आपस में जुड़े तो क्या मना दिया पॉलीमर में अनेक मोनोमर होते हैं एक दिवार में अनेक इटे होती है ठीक है समझ माया कुछ बस और यहां कितने मोनोमर आपस में जुड़े एक लग आपस में जुड़के पॉलीमर मना रहे हैं उसका अनुभार बहुत जाद होता है तो मैं लिख बाद दे जाओं के पॉलीमर का जो अनुभार आता ना लग भग अब इतने सारे पॉलीमर हैं हर पॉलीमर का अनुभार अलग अलग होता लेकिन मैं एक रेंज लिख दूंगा रेंज उस रेंज के अंतरगत ही अनुभार होगा इसका ठीक है देखो जड़ा पॉलीमर पॉलीमर का जो अनुभार होता ना पॉलीमर का अनुभार लग भग पॉलीमर का अनुभार अनुभार बहुत ज्याद़ होते हैं यानिके पुछ होता है पॉली मर्ग का अनुभार दस्की घात तीन से दस्की घात साथ यू में आता है ठीक है होता है यू होता है ओके तो यह अनुभार क्या सोता अति उच्छ होता है ठीक है यानिके पॉली मर्ग का अनुभार अति उच्छ क्लाते हैं ये मोनोमर है जब यह टो मिले मोन मर्के तो क्या बना दिया हमारा बना इसको हम इस को सब्सक्राइब कून से एल्डी पी यह ऑफ बहुत सारे मोनोमर मिलका एक वही बहुत जादा होगा खिक प्रेथिन स?!" मば लो धस्य त इदिधने उसनत मरेता हैं, art नाइलोनी सिक्से मिलता है, रस sm लेने जाते हों नायलोन सिक्सक्स यह सब क्या है तुमारे पते कुछ पोलीमर प्रपाइंकरत्रिक होता है चुछ पॉलीमर इंसान ने खुद बनाए हैं है केमिकल पतार फोगे दुवारा जैसे आप प्रफ रवर देला प्राइब से मिलती है धिया हमें आप यह तो सिर्फ हम एजामपल लिख वारे इस्टार्ज प्रोटीन पीवीसी एटीसी आधी कर दो अरे भूद पीवीसी मतलब पॉली बिनाईल किलोराइड यह पॉली बाइनिल किलोराइड कोई दिक्कता नहीं है नाइलोन सिक्सिस आप प्रोटीन भी लिक्स प्रोटीन तो हो आप पॉली लिख सकते हो पॉली लिख दो वही जो आपको याद आ रहा हो बहुलाग ठीक है बेकलाइड लिख दो आप चलिए छोड़ते हैं चीज को एक खास बात और बताओ सबसे पहले 1733 में इस चीज को भी नोट कर लेना यह बेसिक इंट्रेक्शन है काम आता है 1733 में सफिशिंत करा है किande 633 में बरजीलियस ने औरे यार इतने बड़िया साइंटिस्ट है नहीं एह एंने आगी लगा दिए इस टाइम बरजीलियस ने पहली बार पोलीमर सब्सबें सब्साइब कराgun ने साथ की इंके बात की इस तो इर कितने यम बाढ़ की बात पोजदी 1907 में 1907 में बेक लेंड एक साइंटिस थे जिसने पहला बेक लेंड एक साइंटिस थे जिन्होंने पहला पॉलीमर बनाया और वो पॉलीमर था यूरिया फार्मेलडी हाइड रेजिन क्योंकि इस दुरान यूरिया बन चुका था लेब में तो यूरिया फार्मेलडी हाइड बनाया था किसमें बैक लेंट ने नाम था विटे देक लेंड ने और वेसिक इंट्रोडेक्श्न मता रहा हूं आपको इसका बैक लेंड एक ऐसे सैंटिस्क हुए जिनुन नों रही उन्हाद मैं पहला पोलीमर्ड बनाय जो चीज अब वह सब बाद में आई चलिए साथ disparity की बात है 2022 मैं 1922 मैं इस तो डिंकर सांटयों का नाम है इस तो डिंकर अब लगा लो इस टो डिंकर नं historic 22 में पोली मर का सद्धान दिया और झिसके लिए इस तो डिंकर को क्या नाम था हैं नह bride रिंख्याम कि इस के लिए इनको क्या मिला कने नोबेल प्रुषकार मिला अब लगाई यो नाम किसने दिया बरजीलियस ने पॉलीमर सब्द का यूज करा पहला पॉलीमर किसने बनाया बेक लेंड ने बनाया और नॉबल प्रॉसकार किसको मिला 1922 में इस्टोडिंग कर गूँ यह तो नाइंसाफी है यार है नहीं है मिला किसे था इन दोनों में से किसी एक को लेकिन म ठीक है लेकिन बात मैंटर यह है कि हम अपने डिरेक्टरी पॉइंट बात है क्लासिफिकेशन आफ पॉलीमर ठीक है तो यहां तक क्यों सोलों उसको बात देखते हैं जल्दी फास्ट वह तो वह अब भी कि ठीक है राइन पक्लासिफिकेशन आप पॉली म अचाना । इसको हिंदी में कहते है वह लकाओ वड़गी करना अब सबसे पहले चार्ड नमा दो मैं आपको फिर करेंगे उसके बारे में डिसकस करके ठीक है तो चार्ड मना लो चार्ड कैसे बने का बोच करते हम तो पॉलिमर सबसे पहले डालते हैं है एटिंग पॉली मॉर्प लाइन पर सब्सक्राइब ठीक से और यह चार प्रिकार का यानि के चार सैब्सक्राइब याले कशार का होता है मेरे दोस्त either अब कौन कों सब्सक्राइब होते हैं वह भी हम च簡 परेंगे इस को लिएutyda यह बिल्कूल तैडियर है एक धोरे जड़ा दिहान देना लाइन पर कि सबसे पहला बहु लख चैप करते हैं दो को पैसा नम मेरा जो बहु लखाए आता ना वहान ता ओन यू वेशिस टिए ओन दी वेसिस थी ज़्यश्ट ओन दी वेसिस आफ सोर्स ठीक है है gsor cp-sor c ojos यह अनीक हिंदी मैं कहते है इस तरोत के अधहर पर भे तीक है 1डा वेसिस आफ ओम दवेसिस ओन्दवेसिस ऑफ ठीक है ओनदव वेसिस आफ इसाफ का नाम सुना वे सिर्तैक्जर यह इस अन्दा वे करल लेना इस तन दकना करिंद ठाव ठीक है है फिर एक थर नम्मर हमारा हमारे आता ही तो आनला मेश हमगों आ टूमने कंट मैं आर फोरक्त जानव अन अनला यह अननलaware इसको मोलेकुलियर फोर्से ऑंड़ ज्य। हमारे पास ओंदा बेशीज भूंदा वेशी चाहट ठीग है ओंदब वेशीज अफ पोली मीरी जैस्शन Okay ओके सांफ पली मेली जैस्शन जैट मासकते हो स्वर्त तो मर्जी आपकी बीच में अब यह जो major उसbelt वेशीज आ फट zumos लिए सः तो सोर्स के अधार पार हम tb2 के होते हैं यह पहला होता है normal अरण ने चुरल मतलब समझते होना प्राक्टिक पुलीमेर दुसरा कून सो ոुदा मेरे पास ए कि सींते टिक श संसलेसित इसको हिंदी में कहते है संसलेसित याद कल लिए ठीक से संसलेसित बहु लग ठीक है चलिए साब एक वहता है तुमारे पास सेमी सिंथेसिस सेमी सिंथेसिस ठीक है या सिंथे टिक बोल दो आप सिंथे टिक कैदो आप चलो ठीक है इसको बोलता है अर्द संसलेसित कै है सब ठीक है ठीक है यह बना मेरे पास अंसल लिए यह थाब रागट इसकी में कहते है ने चलोब रगती ठीक है तो ओंदा वेसिस ट्लट्टि यादार पर यादार के आदार पर हम थेन वर्गों में डिवाइट करते हैं फर्स्ट इसकेंड और हमारा कौन साहा बेटे थर्ड ठीक है यह होगा तीन वर्गों में डिवाइट चलिए साब ओंदा विसे आप इस टेक्चर के अधार पर देख लेते हैं कुछ नहीं है कुछ नहीं है इस टेक्चर के अधार पर सबसे पहला आता लीनियर दूसरा था क्रोज चैन बहुलक और थर्ड आता तुमारे पास अधिये बॉल दो कोई दिक्कत नहीं है दुसरा था मेरे पास क्रोज मतलब ब्रांग भी आरे इन सी एचीडी ब्रांज चैन पॉलीमर ब्रांज चैन पॉलीमर इसको हिंदी में चैन साखित स्रंखला भूलक ठीक है और एक मेरे पास क्रोज लिंग ची आर ओ लूवल सीडी क लिंग्ड बहुला कि रोज लिंग्ड पॉलीमर इसको हिंदी में कहते हैं तिरिया का बंद बहुला तिरिया का बंद बहुला चलिए साफ आया करवाएंगे सक वाहें जो मैं एक लिखाली बावना सब बताओं वारे में ठीक है लेकिन टॉपिक बहुत बड़ा होने वाला या है फाइवर्स ठीक है फाइवर्स पॉलीमर ठीक है तिसरा कुंसर था थर्मो थर्मो प्लास्टिक थर्मो प्लास्टिक थर्मो प्लास्टिक थर्मो प्लास्टिक बहुला और चोथा कुंसर था मेरे पास थर्मो सैटिंग बहुला यह सैटिंग बहुला यह सैटिंग बहुला स्विर्मनेजिशन थाय। दम ढको से सथ मेहूंप थे आप पोली मेरिजेशन दो गर वगा है एक कॉता एडिस्टन पॉली मेरिजिशन ठियुए रूधा ना मत बिल्कु छोटा नन्न bullish पच्छोवाला तो इसका दरा पहले स्कीन सोड़ लो वह फिल आलंगा हम पहले नमबर ओंदा विशिस आफ सोर्स यानिके सोर्स के अधार पर यानिके स्टोथ के अधार पर जल्दी स्कीन सोले लिए उसका फास्ट ले लिया अधरिये साफ रबू रदाव अरे वड़ा इसी होता पर आजी होता है कुछ नहीं है इस मैं विल्कुस सिंपल से टोपी एं ठीक है हूं से ओके ऑके ओके एखर आप ने बता लिया हमने मौन लिया है मानों यह अदो टॉपिक तो इजी है चलिए शाव सब स्कू हल नमबर मीरे पास का में एंड़ा ढलाई वेशिजाफ गए सूर्स और वीट्वला कूरे टोब क्रता में सब कुछ पहलए नमेरे पास कुण साहता प्राकर्तिक बकुल या !? देखें आपने कभी हाँ देखें प्रोटीन देखिए लेखते प्रोटीन देखिए देखिए और और के देखा आप और स्टार्च देख है इस सब क्या होते है प्राकर्तिक बाहुलक होते है यानिके ऐसे बहुलक जो पेड़ पोधे और जीव जनतों से मिलते हैं नेचुरल पोरी मर्ग कहलाते हैं यानिके प्रागर्टिक बहुलक कहलाते हैं आप साइड में लिखना प्रागर्टिक बहुलक में ठीक है तो लिख दे रहा हूं मैं देखो ऐसे बहुलक परिफासा इनकी ऐसे बहुलक जो कहां से मिलते है बेटे हमें ऐसे बहुलक जो पेड़ पोधे ठीक है पेड़ पोधे तथा जीव जनतुओं तथा जीव जनतुओं से प्राप्त होते हैं जीव जनतुओं से जीव जनतुओं से क्या होते हैं हमारे प्राप्त हो होते हैं ठीके सरी केरा तक होते है नैचरल नैचरल पॉलीड के लाते हैं नैचरल पॉलीमर के इसका कोई परस्नली एक्जांप खार में कह Л습니다 protein मुखत मों के चोकल लगाया टाका नेने और वहा है कि पर दौक बहुत सोरी एक्जाम्पल है क्या मेरे पास पहला प्रोटीन हो गया चलिये साब प्रोटीन हो गया दुसरा इस्टार्स हो यह ठीक है स्टार्ट यह तिसरा नेच्टूरल रबर वही है नेच्टूरल रबर लागर्टिक रबर ठीक है प्रगटिक रबर लोगई इटी सी कड़ दो आदी गड़ जारा तिक इसका सटीन नमबर देखु जारा उन साइब मेरे पास संसलेसित बहुला यानिके इनिसमें कहते हैं सिन ठेटिक पोलीमर इसको हिंदी में क्या गोलते हैं पीटे संसलेसित बहुलक आ पृब क्या होते हैं इसके बारे में ता हमें कूछ पता ही नहीं है अपे संसलेसित यानि के सिंथे सिंठेटिक पॉलीमर क्या होते हैं रीयल्टिवनी बदाइस के बारे में चलिके सार्म ऐय divi महीं दोब यह बहूलक मानम निर्मित होते हैं और बता कैमिकल पधार्व सा criminal बना जाते हैं जो कि हमारी रियल लाइफ में चारों तरफ हैं प्लास्टिक पॉलीथीन यह सब क्या होते हैं हमारे सिंथेटिक पॉलीमर होते हैं जिनको मनुस्थे ने खुद बनाया है यानि के यह बहुलक मानम निर्मित होते हैं और कैमिकल पदार्थ होते हैं ठीक है मैं ड ना रशाइनिक पधार्थ होते हैं ठीके नहीं पढूर्थ होते हैं ऑपके रसाइनी पधार्थ होते हैं और बताईए इसरह इनकी बारे में क्या खास्थ एक्जामपल रिदो एक्जामपल बहुत सारे अने एक आपक्जामपल इतने एकजामपल आप खुद का नाम भूल जाओगा इसकी शक्र में जैसे देखो पॉली विनाईल किलोराइट पॉली थी पॉली थी ठीक है पॉली थी इस्टायरीन कि नाम आप स्टाइरीन स्टाइर नाइलोन नाइलोन शिक्स ठीक है नाइलोन शिक्स-टीट इसी कड़ आधी करता बहुत साने कितने नाम लिखो गया तीन चाहिए नाम भोते हैं अच्छे ठीक है पहला नैच्रल पोलीमर हो गया दूसरा सिंथेटिक पोलीमर हो गया तिसरा नंबर कौन सा का मेरे पास सैमी सिंथेटिक यानि के प्रागिट्षिक बहुलक पर रसाइनिक किर्या दोवारा बना जाते हैं जीस प्रवाणी किर्या करवागे उसमें सलफर डाल दो ठोक दो सलफर को सलफर करेगए क्रोस बोंडिंग करेगा और रवण बड़ी संदार वाली बनके तयार हो जाएगा चलिए साब सिंथे टिक सेमी सिंथे टिक पोलीमर ठीक है चलिए साब सेमी सिंथे टिक पोलीमर क्या बात सार क्या परिमादाली होगा सर इसकी आप तो यह बहुलक यह बहुलक मतलब यह पोलीमर प्रागर्टिक प्रागर्टिक बहुलक पर प्रागर्टिक बहुलक पर यह बहुलक रसाइनिक किरिया दोवारा बनाए जाते हैं ठीक है रसाइनिक किरिया दोवारा बनाए जाते हैं ठीक है सर बनाए जाते हैं ओके बनाके रिखाओ आज एक्जामपल अरे बनांगे बनांगे बाद में डर्कियो रहे हो एक्जामपल रहे हो इसका क्या ग्जामपल होगा बताय थैसलिसर दो मेरे है कि और अब मेरे पास सब्धिया नम्मर आता है ऑंद आफ वेसि आफ पनलड़र आफ KYAN बाव मुझे एसी साफ हां सरोंड़ भी लगिता का स्टेक्चर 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 फिल्यू सी डी यो Όнब सद्धाओ इसिटीट्चर्ट्य के सूर्स यानि के संदाषण हाथ हींदी में लिखो मैं इस अधारपर संदाषण के अधारपर ठीक है तन्रत Düisters के अधार पर ओके सर यसार सना के अधार रेखिक या रेखिये बहूलक रेखिक बहूलक देखो कुछ नहीं है इसकी परिफासा आप खुछ से लिखना अपना आप चित्र मनेगा इसमें बढ़िया शांदर वाला कैसे देखो यह जो पॉलीमर होते हैं मेरे पास यह यह साप मना दिया नागिन मना दिया से नागिन डंस करवा दिया तो पॉलीमर क्या होते हैं यह सब क्या होते हैं यह सब क्या होते हैं मेरे पास पॉलीमर होते हैं ठीक है तो ऐसे बहूलक जिन में पॉलीमर जो होते हैं एक सीधी और लंबी चैन में जुड़े होते हैं ऐसे बहू मोनोमर एक सीधी और लंबी चैन में जुड़े होते हैं कि लाते हैं लेनियर पोलीमर के लाते हैं ठीक है तो मैं यह लिख दे रहा हूं दो को परिमादस की ऐसे बहुलाग आप चाहो तो नीचे भी लिख सकते हो यह चाहो तो कर सकते हैं एक और बनातो चलो मरजी आपकी मरज यह आपकी लोग ठीक है तो मैं लोग के ऐसे बहुलाग यह ऐसे पॉलीमर ऐसे पॉलीमर ठीक है ऐसे पॉलीमर जिन में जिन में मोनोमर जो होते हैं मोनोमर एक लग जिन में मोनोमर जिन में मोनोमर एक सीधी तथा लंबी एक सीधी तथा लंबी एक सीधी तथा लंबी चैन स्रंखला बोलते हैं मैं जुड़े होते हैं जुड़े होते हैं लीनियर पॉलीमर कहलाते हैं कहलाते हैं okay sir okay example इए अप example क्यों गाइसका वह या example अरे यार नन्ने मुनने बच्छे thicken का आट्जीपी हाई डेंसिटी पॉलीथीन या पॉली बिनाईल किलोराइड एक तीकर दूआप रिया पॉख जबी बिनाईल किलोराइड ठीकर यह ओ गए मेरे पास कलो गए नहीं पड़ा तो ना यह छोटा सा होगी गा तो ऐसे पॉलिमर जिन में मोनोमर जोते हैं एक लंबी तथा सीधी एक लंबी तथा सीधी एक लंबी तथा सीधी काइम होते हैं चैन में होते हैं चैन में जुड़े होते हैं लीनियर पॉलिमर कहलाते हैं जैसे हाई डेंसिटी पॉलिएथिलीन कोई दिक्कत नहीं है या हाई ले लिया होगा पक्का कर दो एक चलो साथ इसको मैं रियस कर दे रहा हूं और बड़ाई टूपी के रियालिटी बता रहा हूं इन से इजी टूपिक तुम्हें कहीं नहीं मिलने वाला मेरे दो सबसे सिंपल सबसे इजी टूपिक यही होते हैं सबसे सींपल इए वाले हैं चलिए साथ और बताएं दूसर नंबर सकेंड़ मेरे पास आता है ब्रॉंच ब्रांच चैन ऑके ब्रांच चैन पॉलिमर ब्रॉंच चैन पोलीमर देखिए विड्याय होता है इसको है हिंदी में वह लिख हुका रंगला पॉला अब यह साकिस कुछ नहीं 40 है एक लंबी चैन में साइट जेन जोड़ी होती है इस ताइब से देखू सो कि בला yamish यह मिरे पास सबह्त एस लंबी चैन में एक है क्षैनल बैट कर problems लो ठीक इस लंबी चैन में ये यह ठीक है बिटे हिए क्या बना दिआ हैं भivity रांग Сам किया बना दिया आपने यह जड़ियाँ बना दी प्लान सैंगाल दी गह żyंए और यह नहीं होते हैं वह रही होता मिरे पास यह था। द्रांट चैन पोbons ऐसे पोलीमर जिन में जिन में सीधी चैन में जिनकी सीधी चैन में साइट चैन जुड़ी होती है ठीक है यानिके सीधी चैन प्लस साइट चैन एक्वल टो ब्रांस चैन पोलीमर तो ऐसे पोलीमर लाइन पर दिहान देना पिटे ऐसे पोलीमर ऐसे पोलीमर जिनकी सीधी चैन में जिनकी सीधी चैन म साइट रूञहें शेयं के पास्रूग स्रंखल रापा स्तों लिए साइट यथ जूड़ी ओती है जुड़ी होती है कि गलातरा हमाञे पास ब्रास्ञ पुली मैं किलाते है बिए और एजस अ 해도 चैन पॉलीमर के लादते ब्रानचे लिए यांपी करें सब्सक्राइज पिल्डी लोड़ एंसेटी पॉली आथिली ऑप हमें धर अब लंबर कॉन सा क्रोज और सर्ट रोस्ट चैन भी सियर्स ने दें लिंग डोस्टिंद लिंग लोस्टिंग क्लोस विलीमिर ओके सरों के सब्डोस लिंग पॉली मर्विद कहो य इन से उोती है वह आपस में जुड़कर ठीजयंट बनाती है यानि कि ऐसे भूलक ऐसे ने अशे पोली इंट आ जिन कर बढोलक रेख गें steep mean chain आपस में यो चैन्फ here नींट मेरे के लीनियर यह से linear जैन जन मैं linear यह आपस में जुड़ कर आपस में आपस में जुड़कर ठीक है 30 यान्य आदिक प४ह स्टेक्चर बनाती है यह फिस्टेक्चर बनाती है करोज्ड चेयार और अवलस एडिम्र क्लोजड चेन पोलीमर कहलाते हैं इसकतर मैं कैसा रहा हूं यह है मेरे पास रे घुजए चैनल या रेकिक चैनल इसके बात थे बार च्बाद तर वसे एस तरह राप्रा जंदलू मनादिया आप जोड़ दो फिरी सिलसों असने सबर्सकु थे हो तो यह मलब भुलों कुछ लिंग पोली म neighborhood करें छोड़ देखिए ठीक क्या आप यह बारात एक चासी रहा ना देक है आपने सब ने देखा बेकिलाइट आपने देखा है जो जो खेतली किसानी करते हैं लो वह उनके जो द्राद के हैं प्लास्टिक की बने हुए वह बेकिलाइट होता है और एक बता हुआ खाना सब बनाते होंगे कुकर सबने देखा जो युरिया-फोर्मलडी हाइड रेजिन ócies ओर योरिया फार्मल्ली्ड हाइड है रेजिटीक है योडिया फॉर्मल्ड हें इस इस आधी फॉरूमय योडी पोरीमार् तिसरह उता है क्रोष लिंग्ड मिर्प और तीनों की सनसीन हमनें बना के ली अब बताOWन- शिक्स कॉन सा फोरीमर एगर मैं आप सका मическая कोश्मिराइस कहोदा किनाइलन सिक्सेट कुन सा पोलीमार है जिरह मुझे बताऊना लिंग्ड बकॉलीमर और मदा कोशन के नाइलोन सिक्स पोलीमर है कुन सा लीनियर पोलीमर है या किलो ठीक से चलिए सब भड़ा देता हूं मैं चीजको कड़ने रहे जिसको अब म्यद्व थर नमबर आता है ओंदा वेसिस आफ तो ओंदा वेसिस ऑफ कौन सा वाला बेटे on the basis of molecular forces ठीक है चलिए साथ देख लेते हैं थार दंबर डाल देए मैंने इसे भी निप्टाते हैं on the basis ठीक है on the basis of molecular forces एस तर्फ एस फोर्स फोर्स एस चलिया साहब इसको हिंदी में कहते हैं आणभी बलो के अधार पर जाना समझाने वाला कुछ है नहीं या दिक अधार पर पहला नमब जो आता ना मैंने क्या बोला था यह साज होय होते हैं और अपर पर्तियास्त क्या थैंतियास्त होता है के प्रतियास्त पाम कहते हैं कि अगर किसी बस्तू को खीच लगे तो छोड़ने पर अपनी प्रत्यास्त हम क्यों होते हैं तो यह वहीं बहु लगोते हैं इन में प्रतियास्ता का गुण पाहा जाता है इनके बीज में जो इंटर molecular attraction force होता है, यानि कि accretion बल होता है, वो थोड़ा कमजोर होता है जिसकी वज़े से ये आसानी से खिज जाते हैं, छोड़ो के तो अपनी प्रागम्दी के वस्ते में लोडाते हैं, यानि कि इन में पिर्तियास्ता का गुण पाहा जाता है, इन में जो मेरे पास इनके बीच अकरशनवल होता है वो दुरवल होता है कैसे होता है इनके बीच अकरशनवल बीग होता है बीग होता है बीग मतलब कमजोर होता है जिसके कारण इन्हें असानी से खीचा जा सकता है एक्जामपल आप बताओं आपके दिमाख में इसका एक्जामपल आगया होगा कि ऐसे इसमें प्रतियास्ता गुण पा जाता है इनके बीच अगर्शनबल भी होता है जिसके कारण इन्हें असानी से खीच आजा सकता है रवड का नाम सुना है हाँ यार सुना ब्यूना एस ब ब्यूना एन हो गया मेरे पास एक मेरे पास हो गया ब्यूना ब्यूना एस ठीक है एटीसी कर दो तो यह सब क्या है यह सब तुम्हारे पास एलास्टिक पॉलीमर उते हैं जिनको खीच हो गए और छोड़ दो कि तो अपनी पारंदी अवस्ता में लोटाएगा आप रवड क हो ठीक है अपाइब इसको नालन टॉलता है याईने के लिनियर मठ। तो है पर उसमें रीसे भी होता है काटके देखना आपcé ठीक है तो इनकी संद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् है इन में अकर्षन को रहशन बल इस्टोंग होटा है Have a strong को होता है ओके होता है एक्जामपल का ठीग ईगा एक्जामपल में इसको कτι्यक्ता इच्छांपल इसका क्छा पॉलिमर को कि इसको हिंदी में कहते हैं लिख लो ज़ो हाइँ ही इसको भी लिख लो टरा है ताफ सुघ्टे बहूलक ताफ सुघ्टे गपुट्ट्री नजना होगी तो पॉलीतिन को पहले गरम परो तो मुलाय मिलय होने पक्यों गरोगे करो तो थर्म प्लास्टिक फवलत के घरम करने और यह मुलायम करके आप किसी भी रूप में धाल सकते हो यह quality होती है इनके अंदर ठीक है यानि कैसे बहुलक teryसे यह करने पर जिननाן हीट करने पर अच्छे सथ चो़र जिनांफेच्प करने पर मुलायम हो जातें हो जाते हैं ठीक है मुलायम हो जाते हैं तथा ठंड़ा करने पर कट्छोर हो एप करने पर कत्छोर हो जाते हैं ठीक है नरwee सकते हो यह को Wagam पढ़ने वाला पॉइंट नहीं इसमें इसमें यादी करना इसमें आप कोई भी पॉलेथिन उठा के देख लो उसको गरम करो गरम करने पहले मुलायम पढ़ेगी नरम पढ़ेगी यह जब जब मुलायम हो जाएगी तो फिर जब उसको ठंडा होगा वह गरम होने के वाज़ ठंडा हो जाएगी ना तो फिर सब्सक्राइब देखा होगा कि पॉलेथिन बहुत सारी पॉलेथिन खट्टा करी और लगाई और गैन बना ली है ना इकाम हमने भी करें पहले कभी यार तो ऐसे बादूला जिने हीट करने पर मुलायम हो जाते हैं तो ठंडा करने पर कठोर हो जाते हैं थर्मो प्लास्टिक बहुला के लाते हैं ठीक है थर्मो प्लास्टिक ठीक है सर्थर्मो प्लास्टिक पॉलीमर के लाते हैं थर्मो प्लास्टिक पॉलीमर के लाते हैं तर्मो प्लास्टिक पॉलीमर के लाते हैं तर्मो प्लास्टिक पॉलीमर के लाते हैं ओके स एक फोर्थ नमरा थर्मो सैटिंग और माई गोड सैटिंग इसमें चलिए साथ थर्मो सैटिंग पॉलीमर कि नह静 capitalize को इसको कज हम धर्मो सैट भी थर्मो सैट समस्ते हो नठर्मो सैट जो दिमांग लगाओ फर्मो मतलब गर्मी और हमारी यह ताफ होगी तर्म मतलब उसमा सटा- never मतलब उसमा जब आप इनको हीट करोगे ना तो सेट हो जाएंगे यह हीट करने पर सेट मतलब कठोर हो जाते हैं और कठोर होने के बाद ठीक है इनको आप किसी भी रूप में नहीं ढाल सकते हो एक बार अगा इनको पिगला दिया आपने तो फिर किसी रूप में नहीं ढाल सकते हो यानि के ऐसे बहुलग जिनको गरम करने पर कठोर हो जाते हैं और आप किसी भी रूप में नहीं ढाल सकते हो जबकि इनको आप किसी भी रूप में ढाल सकते हो, आप एक गैन का कार दे सकते हो, आप किसी भी टाइप का कार दे सकते हो, लेकिन इसको गरम करने के बाद कठोर हो जाते हैं, कठोर होने के बाद आप इनको किसी भी रूप में नहीं ढाल सकते हो, वो सबके सब थर्मो सैटिं कठोर हो जाते हैं तथा किसी दुसरे किसी दुसरे रूप में परिवर्टित नहीं किया सकता है थर्मों कश ही सेटी में पॉलि दाएं लाते हैं उपर यो डिय材 कि आई देड्ट कि भכ आरओ जैंसर बेकल ऑल्डा मतलबzinho आव जब ज़आओ ऊसको जलाने के बात की वाध्यों पैक गरम तो होंगे वोर्ण होने के बिल्कुल खतम हो जाते हैं उनको आप पिगला किसी दुसरी रूप में लाइनी सकते हो ठीक है यानि कि पिखलाने के बाद थर्मो सैटिंग हो गई तो घुन कर दाने एक नमब रहा गया हमारा अच्छा सर एक नमब और रहा गया वाह क्या बात है कौन सा नमबर है वह हमारा ओंदा वेशिजाफ पॉली मेरी जेशन वैसे यह रूप है नहीं लेकिन फिर भी लोगों ने दे दिया उठा गई है दो प्रिकार का होता है बहुला एक एडि कि ओन्दा वेशिजाफ ओन्दा यानि कि उसर नमबर आगया मेरे पास ओन्दा वेशिस आफ ओन्दा वेशिजाफ मूरा पॉली मेरी जेशन ओन्दा वेशिजाफ पॉली मेरी जेशन ठीक है पॉली मेरी जेशन चलिए साथ है कि दो प्रिकार के बहुला होते हैं कि दो प्र का हिरें के होते हैं ओके पहला बता पूलीमर लगोने नबाता है पहले अलोका अध्या नंंटा अज़ते हैं असका Right टो हूते हैं नबल अध्यार अचारवण संय तो जिनमें डबल वॉर्ण होता अ को सब के रहते हैं हमारे हासंत्र रप्ति के आस Students りगे यहां पर यहने के एसे वह वलाग जिनमें असंत्रप्त वोण उमर आपस में जुड़कर पोलिमर बनाते हैं ठीके एडिशन पोली ठीथ' ऐसान पॉलीक्रिकॉर्च होरु इस पेकला है लिए शा संत्राप्त जब समाण जूड़कर आपस में जुड़कर यानिक好像 जूड़कार के संत्रप जूढर्यकार एस यायनिकि सम्देश हिर्द करके संत्रप, लॉ्ब जुड़के उन जुड़कर सब्यानिक कारे संत्रफ़ कारे संत्रफ मो लाप्स ठीक है तथा इस प्रकिरिया को तथा इस प्रकिरिया को हम क्या बोलते हैं एडिशन पॉली मेरी जेशन कहते हैं पॉलिमेरिजेशन कहते हैं ओक्ए ओके सर्ट एक्जांपल लिख बाया साथ एक्जांपल कुछ नहीं है पॉलिधी ओग यहां माला क्योंग पॉलीधी ठीके पोली डीके ठीके पॉलिवाइनल क्लॉराइड श्टायरीन श्टायरीन ठीके एटीसी कर दो आदी कर दो जैना चल चलिये साथ यह वह देख लेता है हिंदि में होने संगनन वहों दए हैं क्डेंजिशेंग कल रोता है इसमें दो भिन-विन प्रकार के एक लकार जिनमें क्रात्मक समु लग भिन-विनु होते हैं 0072017 प्रकार एक लगे आपस में जुड़कर धियान देने दो भिन भिन क्रियात्मक समुवाले एक लग ऐसे बोल सकते हो ठीक है दो भिन भिन ध्यान देने बिड़े दो भिन भिन क्रियात्मक समुवाले क्रियात्मक समुवाले एक लग समुवाले मोनोमर ठीक है olf पोलिमर अगर में रcia lay उनियुक्र इसमें तो होता समाय आत्रिकार के ड्लूकर मोन उमर उते हैं और इसमें होता है बिटे दो भिन-भिन क्रいात्म Approal आपस मोनोमर आपस में जुड़कर पोलिमर बनाते हैं तो उसे थो हम क्या तो उसे कंडेंशेशन पॉलीमर कहते हैं कंडेंशेशन पॉलीमर कहते हैं पॉलीमर कहते हैं तता इस घटना को या इस प्रिक्रिया को तता इस प्रिक्रिया का नाम दो में इस प्रिक्रिया को कंडेंसेशन ठीक है लाइन फुद्यान इसन पोली मेरी जिशन कहते हैं ऐस था क Western क्यां कि दूथ तो नायलोन स्थय क्या होता है बाद मेi परनंडेंगे फिद्दाल इतना है कि यह एक लग्ड आपस में जुड़कर क्या बनाते हैं एक पॉली मर बनाते हैं जिसे हम क्या गोलते हैं अब यारस में ज्यादा समझाने लायक है नहीं आपको याद करना है एक्जामपल याद करने हैं और पेपर में लिखके आना बढ़िया करके ठीक है अब ऐसी एक नए टूपी के साथ मिलते हैं नेक्स वीडियो में ठेंक्स